हाई गुड मॉर्निंग तो चलिए बात कर लेते हैं फटाफट की आज की मार्केट का ओवर्विव किस तरह का रहने वाला है और कैसा आज का एक्षन रह सकता है मार्केट में तो चलिए सबसे पहले तुम आपको बता देता हूं कि कल यानि मंडे को इंडिया का जो जो जोब डेटा है वो बहर आया है तो उसमें कुछ बहुत अच्छे संकेत हमें मिल रहे हैं जैसे जो अनिम्प्लोइमेंट रेट है इस डिक्लाइन फ्रोम 3.6 परसेंट तो 3.1 परसें in 2023 जो कि एक अच्छी बात है कि जो अनिम्प्लोइमेंट रेट है वो डिक्लाइन हुआ है पहली चीज तो यह दूसरी चीज जो ग्लोबल रेटिंग एजनसी है मूडी उसने इंडिया के जो ग्रोथ एस्टिमेट है 2023 का उसको 6.7 परसेंट से बढ़ा के 7.7 परसेंट कर दि इंडिया का जो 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 डेटा है वो बहार आया है और इसमें जो तीन फैक्टर मैंने आपको बता है तीनों ही लाइक पोजिटीव है मार्केट के लिए अनिम्प्लोइमेंट रेट है वो भी डिक्लाइन हुआ है और जो ग्लोबल रेटिंग एजनसी है उसने जो ग्रोथ ए एक्षन रह सकता है क्या लेवल्स है जिन पर हमें ध्यान रखना चाहिए तो देखिए ओवरोल तो जैसा कि मैंने आपको कल बताया था ओवरोल जो मार्केट में सेंटिमेंट है इस गूइंग बुलिश पोजिटीव सेंटिमेंट है हम ब्रोडर मार्केट है वो थोड़े से अगर कोई डिप आता है तो आप उसको बाई कर सकते हूँ मार्केट अगर मानलीजे 22-22-250 के आसपास आता है इस रेंज में आपको मिलता है मार्केट तो वहाँ पे आप एक बार के लिए बाई कंसिडर कर सकते हो तो मार्केट ओपन होते मानलीजे एक बार के लिए मार्केट में सेलिंग प्रेशर आता है मार्केट के ओपन होते ही त तरह से बोलना नहीं चाहिए है अला कि मार्केट में मार्केट सार सुप्रीम सो मुझे ऐसे प्रेडिक्ट करने में डर लगता है बट जो मेरा अनेलसिस है उसके अकोडिंग में आपको बता रहा हूं कि अगर कोई डिप आती है तो वो आप बाई कर सकते हो जो डेटा है वो यह कह रहा है ठीक है तो नीचे के तरफ का यह लेवल है जहां पर आप बाई कर सकते हो बाकि immediate target है यह हमारा immediate target होने वाला है तो जो technical और derivative data है दोनों indecessiveness शो कर रहे हैं क्योंकि कल का अगर आप chart देखोगे उसमें कल के दिन का जो candle है that also shows indecessiveness की market में अभी market ने like जिस level पे है वहीं पे है market अभी कोई ऊपर या नीचे जाने के कोई इस तरह के solid संकेत market नहीं दे रहा है लेकिन overall sentiment है that is positive इस वज़े से market नीचे जाएगा उसके गुंज़ाश मुझे बहुत जादा नहीं लगती है हो सकता market आज भी एक range में रहे but overall it is going to be from range bound to positive और जो levels है वो मैंने आपको बता दिये हैं ठीक है इसके अलावा जल्दी से बात कर लेते हैं कि FIs का action है वो किस तरह कर आ है तो देखे FIs ने कल 564 करोड की सेलिंग की है और वहीं पर DIs है उन्होंने बाइंग की है और उन्होंने solid बाइंग की है 35,000 sorry 3543 करोड की तो FIs की सेलिंग 564 करोड की and DIs की जो बाइंग है that is 3543 करोड ओके और अब भी कि अगर मैं बात करूँ जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो जो gift nifty है वो एक flat start indicate कर रहा है कि market जब open होंगे तो एक flat tell tree में market trade कर रहे होंगे जो gift nifty से जो हमी signal मिल रहा है वो एक flat opening का मिल रहा है और doubt future और जैसे Japanese market इन की अगर मैं बात करूँ तो वो थोड़े से negative tell tree में अभी trade कर रहे हैं जब मैं वीडियो बना रहा हूं बट overall मैं आपको बताऊं तो देखे जो sentiment है that is positive तो broader market जो है जैसा कि मैंने आपको बताए कि अगर आप stocks में trade करते हूं तो mid gap और small gap हो गया जैसे वो थोड़े से pressure में रह सकते हैं बट nifty bank nifty जो हैं वो I believe कि वो एक positive trade में रहने वाले हैं और अगर कोई fall आता है तो आप उसमें बिल्कुल buying consider कर सकते हूं कोई चिंता वाली कोई बात नहीं है और कल जो growth लेट आया है उसका effect भी हम देखने को मिल सकता है जो तीन चीज़े मैंने आपको बताई हैं तो यहां पर एक bullish sentiment है जिसको आप capitalize कर सकते हो तो चलिए अब इस वीडियो को यहीं पर खतम करता हूं जो चीज़ मैंने आपको बताई है यह I hope आपके काम आईगी market में आप कोई भी decision लेते हो जो मैंने मेरा view बताया है मैं गलत हो सकता हूं लेकिन आप इससे इसको अपने view को इससे tally कर सकते हो और अगर आप कुछ infer कर पाऊ तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पर खतम करते हैं Have a profitable day